हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में REET एग्जाम 2015 में मैथमेटिक्स में पूछे गए क्वेश्चन सॉल्व किए गए। इसमें 15 क्वेश्चन सॉल्व किए गए और पहले के 15 क्वेश्चंस पार्ट फर्स्ट में सॉल्व कर दिए गए हैं। आप देखना चाहें तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलो बाकी के 15 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 106, साधारण ब्याज की किस दर से कोई धन आठ वर्ष में दोगुना हो जाएगा? धन हमें पता नहीं है कि वो कितना है, तो मान लेते हैं मूलधन सौ रुपये है। समय कितना दिया? आठ वर्ष। मिश्र धन आठ वर्ष में कितना हो जाता है? दो सौ रुपये, यानी मूलधन का दोगुना दो सौ रुपये। और दर हमें पता नहीं, ज्ञात करनी है। तो ब्याज कितना मिल गया हमें? मिश्र धन माइनस मूलधन, यानी कि सौ रुपये हमें ब्याज मिल गया। ब्याज का एक सिंपल सा फॉर्मूला जो हम सबको पता होता है, मूलधन मल्टीप्लाई समय मल्टीप्लाई दर अपॉन हंड्रेड। तो इससे हम दर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। दर इज इक्वल टू हो गया ब्याज मल्टीप्लाई हंड्रेड अपॉन मूलधन इंटू समय। ब्याज कितना है? हंड्रेड रुपीज मल्टीप्लाई हंड्रेड, मूलधन है हंड्रेड रुपीज एंड समय कितना है? एट वर्ष। तो दर हमें मिल गई 12.5 परसेंट, ऑप्शन बी। अगर आप चाहते हैं कि ये थोड़ा लंबा प्रोसेस है और हमें शॉर्ट में करना है तो एक सिंपल सी ट्रिक है कि जब भी मूलधन सौ रुपये होता है तो समय और दर का जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो हमेशा ब्याज के बराबर होता है। इट मीन्स हम अगर ब्याज में दर का भाग देंगे तो हमें समय मिल जाएगा और अगर समय का भाग देंगे तो हमें दर मिल जाएगी। तो ब्याज में समय का यहाँ समय हमारे पास है तो समय का भाग दे देते हैं एट, तो ये मिल जाएगा twelve point five percent, option B. Next question, ये क्वेश्चन रेशियो से है और इसको सॉल्व करने के लिए पहले हमें इसे कुछ इस तरह से लिखना होगा। A plus B upon six is equal to B plus C upon seven is equal to C plus A upon eight is equal to कोई भी अचल राशि मान लेते हैं, x मान लिया। अब तीनों को x के इक्वल करना है तो समीकरण कुछ ऐसे बनेगी, a plus b is equal to six x, b plus c is equal to seven x and c plus a is equal to eight x. तीनों को जोड़ लेते हैं तो two a plus two b plus two c यानी कि टू कॉमन आ जाएगा। A plus b plus c is equal to twenty one x. A plus b plus c की वैल्यू हमें क्वेश्चन में दी हुई है जो कि है फोर्टीन, तो यहाँ पर रख लेते हैं two multiply fourteen is equal to twenty one x, तो x की वैल्यू हमें मिल जाएगी twenty eight upon twenty one यानी कि फोर बाई थ्री, एक्स की वैल्यू है फोर बाई थ्री। अब तीनों में से मैं दो समीकरण वो ले लूंगी जिनमें कि c मौजूद है, क्योंकि हमें c की वैल्यू पता करनी है। तो ये दोनों ही हैं, b plus c is equal to seven x and c plus a is equal to eight x. Again मैं इनको ऐड कर लेती हूँ तो ये मिलेगा a plus b plus c plus c is equal to fifteen x. A plus b plus c की वैल्यू फोर्टीन है, हमें पता है, तो fourteen plus c is equal to fifteen और x की वैल्यू भी हमें पता है फोर बाई थ्री है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा फाइव टाइम, यानी कि यहाँ हो जाएगा ट्वेंटी। तो fourteen plus c is equal to हो जाएगा ट्वेंटी, तो c is equal to हो जाएगा ट्वेंटी माइनस फोर्टीन, यानी कि six, option A. Next question, Neena और मीना ने क्रमशः थर्टी थाउजेंड तथा फोर्टी फाइव थाउजेंड के निवेश से व्यापार प्रारंभ किया। दो वर्ष बाद वन लाख फिफ्टी थाउजेंड के लाभ में मीना का भाग क्या होगा? मीना का प्रॉफिट बताना है, तो इसके लिए ये साझा का क्वेश्चन है, तो पहले धन का रेशियो लेना होगा। नीना एंड मीना, नीना का है थर्टी थाउजेंड जो कि है टू इयर्स के लिए, एंड मीना का है फोर्टी फाइव थाउजेंड, ये भी है टू इयर्स के लिए। रेशियो हमें मिल जाएगा टू रेशियो थ्री, टोटल हो जाएगा फाइव। टोटल बेनिफिट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड और इसमें भाग दे देंगे टोटल रेशियो का, धन के रेशियो का, और भाग किसका पता करना है? मीना का, तो इससे मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसको सॉल्व करने पर आएगा नाइन्टी थाउजेंड जो कि ऑप्शन में नहीं है। Option D is the correct answer. Next question, one by two percent का दशमलव भिन्न में मान क्या होगा? अगर मैं कहूं कि ट्वेंटी परसेंट है तो इसका मतलब क्या है, ट्वेंटी बाई हंड्रेड है। बिल्कुल ऐसे ही वन बाई टू का मान क्या होता है, पॉइंट फाइव कह सकते हैं हम, और ये परसेंट है तो हम कह सकते हैं पॉइंट फाइव अपॉन हंड्रेड, और जब हंड्रेड का भाग देंगे तो ये पॉइंट है वो दो अंक इधर खिसकेगा, यानी कि point zero zero five, option B. Next question, Rajiv की पांच वर्ष पूर्व आयु तथा नौ वर्ष बाद की आयु का गुणनफल फिफ्टीन है, तो राजीव की वर्तमान आयु क्या है? मान लेते हैं राजीव की वर्तमान आयु x है, तो पांच वर्ष पहले हो जाएगी x माइनस फाइव और नौ वर्ष बाद हो जाएगी x प्लस नाइन, और इन दोनों का जो गुणनफल है वो फिफ्टीन के बराबर है। तो एक इक्वेशन बन रही है x minus five multiply x plus nine is equal to fifteen. अगर हम इस इक्वेशन से सॉल्व करते हैं तो काफी लेंदी हो जाएगा, तो इससे बेटर है कि हम ऑप्शंस को इस इक्वेशन में बिठा लें। ऑप्शन ए को हम देखते हैं तो x की जगह सिक्स रखने पर six minus five multiply six plus nine is equal to क्या फिफ्टीन हो रहा है, तो ये बिल्कुल हो रहा है क्योंकि one multiply fifteen is equal to fifteen, option A he correct answer है। अगर हम सेवन को रखते हैं तो ये हो जाएगा seven minus five multiply seven plus nine, तो ये फिफ्टीन नहीं होगा, इसको सॉल्व करने पर ये हो जाएगा टू मल्टीप्लाई सिक्सटीन यानी कि थर्टी टू। इस तरह से बाकी ऑप्शंस भी इनकरेक्ट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिए गए चित्र में ए ओ बी एक सरल रेखा है जिस पर किरण ओ सी आपतित है। यदि A ratio B is equal to two ratio one हो तो ए का मान क्या होगा? यहाँ पर ये सरल रेखा है, इस पर जो टोटल कोण बनेगा वो 180 डिग्री का बनेगा, और ये 180 डिग्री का कोण है वो टू रेशियो वन में बटा हुआ है, यानी कि तीन भागों में बटा हुआ है टोटल। और मान किसका पता करना, ए का, तो ए का भाग कितना है टू, तो मल्टीप्लाई कर लेंगे sixty, sixty multiply two, one twenty degree, option C. Next question, किसी त्रिभुज ए बी सी में कोण ए का तीन गुना, कोण बी का चार गुना और कोण सी का छह गुना आपस में बराबर है, तो कोण ए का मान क्या होगा? इसके लिए पहले हम इनका अनुपात ले लेते हैं। कोण ए का तीन गुना यानी कि वन बाई थ्री, कोण बी का चार गुना यानी कि वन बाई फोर और कोण सी का छह गुना यानी कि वन बाई सिक्स। ये अनुपात है, ये भिन्न में है, तो हम इनको सरल अनुपात में बदलने के लिए बारह से मल्टीप्लाई कर देते हैं तीनों को, क्योंकि बारह में इन तीनों का भाग चला जाएगा। तो रेशियो हमें मिल जाएगा four ratio three ratio टू, इनका टोटल हो जाएगा नाइन और जो कोण होते हैं त्रिभुज में उनका टोटल कितना होता है? 180 डिग्री। यहाँ हमें टोटल मिला है नाइन तो अपॉन कर लेंगे और पता किसका करना ए का तो मल्टीप्लाई फोर, ट्वेंटी मल्टीप्लाई फोर यानी कि 80 degree, option B. Next question, दी गई आकृति में वृत्त का केंद्र ओ है तथा कोण ACB का मान 40 डिग्री है, तो कोण AOB का मान क्या होगा? इस कोण का मान हमें पता करना है। यहाँ एक प्रमेय काम करती है कि वृत्त की जो चाप होती है इसके द्वारा केंद्र पर बनने वाला कोण परिधि पर बनने वाले कोण का हमेशा दुगना होता है। तो ये परिधि पर बनने वाला कोण 40 डिग्री है यहाँ पर, तो ये इसका दुगना यानी कि 80 डिग्री होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वृत्त की त्रिज्या तीन गुनी करने पर नई परिधि अपनी पूर्व परिधि से कितने गुना होगी? मान लेते हैं एक वृत्त है और इसकी त्रिज्या एक मीटर है, ये दूसरा वृत्त है और इसकी त्रिज्या पहले वाले की तीन गुना यानी कि तीन मीटर है। पहले वाले की परिधि हो जाएगी टू पाई आर, आर की जगह एक है और दूसरे वाले की हो जाएगी टू पाई आर, आर की जगह थ्री है। तो इनकी परिधियों का रेशियो मिल जाएगा हमें वन रेशियो थ्री, यानी कि पहले वाले वृत्त की परिधि अगर एक मीटर है तो दूसरे वाले की तीन मीटर यानी कि तीन गुना, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक कमरा बारह मीटर लंबा, नौ मीटर चौड़ा तथा आठ मीटर ऊंचा है, इसमें अधिकतम किस लंबाई का बांस रखा जा सकता है? हम यहाँ देख रहे हैं कि कमरे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों अलग अलग है, यानी ये कमरा घनाभ के रूप में, तो इसमें जो अधिकतम लंबाई का बांस रखा जा सकता है वो इसके विकर्ण के बराबर रखा जा सकता है और घनाभ का विकर्ण होता है L square plus B square plus H square और इसका रूट होता है। यहाँ पर हम मान रख लेते हैं बारह का स्क्वायर प्लस नाइन का स्क्वायर प्लस एट का स्क्वायर, ये हमें मिल जाएगा one four four plus eighty one plus sixty four. जब हम इसको प्लस करेंगे तो ये होगा टू एटी नाइन यानी कि सेवनटीन, सेवनटीन मीटर। नेक्स्ट एक टेबल दी हुई है और इसमें डाटा दिया हुआ है जिसके बेस पे हमें दो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। पहला क्वेश्चन, नगर ई से परीक्षा में पास होने वाले उम्मीदवारों की संख्या कितनी है? ये नगर ई है, इसमें टोटल उम्मीदवारों की संख्या है एक पॉइंट पचासी लाख और पास और फेल का कुल अनुपात है पाँच। इसमें से हमें पास का पता करना है तो मल्टीप्लाई थ्री कर लेंगे। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमें मिलेगा एक लाख ग्यारह हजार, ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षा में फेल होने वाले छात्रों की सर्वाधिक संख्या किस नगर की है? तो जो नगर हमें ऑप्शंस में दिए हुए हैं हम उन्हीं का चेक करेंगे, बाकी का नहीं करेंगे। ऑप्शन डी इसमें करेक्ट आंसर होगा तो डी का ही चेक करते हैं। डी में टोटल उम्मीदवार है वो है दो पॉइंट सत्ताईस लाख और फेल और पास का टोटल रेशियो हो जाएगा चार। हमें फेल का पता करना है तो मल्टीप्लाई थ्री कर लेंगे। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये मिलेगा हमें वन पॉइंट सत्तर लाख, जो कि अगर बाकी ऑप्शंस को सॉल्व करते हैं तो उनमें सबसे सर्वाधिक होता है और हमें सर्वाधिक ही पूछा है तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयत चित्र प्रदर्शित करता है।
आयत चित्र सतत वर्गीकृत बारंबारता बंटन प्रदर्शित करता है। Option C is the correct answer. Next हमें ग्राफ दिया गया है और ग्राफ के बेस पे ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, विद्यालय टी में लड़कों की संख्या है। ये विद्यालय टी में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जो कि है 1250 और इसमें से गर्ल्स का परसेंटेज दे रखा है। टी विद्यालय में गर्ल्स का परसेंट है 40%, यानी 1250 का 40% है वो तो है गर्ल्स और बाकी का जो बचा 60% वो बॉयज है, तो 1250 का 60% ये हो जाएगा 750, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यालयों पी तथा क्यू में कुल मिलाकर विद्यार्थियों की औसत संख्या है। ये विद्यालय पी में विद्यार्थियों की संख्या और ये क्यू में, इनका टोटल हो जाएगा 5500 और औसत के लिए इसमें भाग दे देंगे दो का, तो ये मिलेगा हमें 2750, जो कि ऑप्शंस में नहीं दिया हुआ है, इसलिए इस क्वेश्चन में बोनस दिया गया। देन फ्रेंड्स, ये थे बाकी के 15 questions. Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।